मेरी अंतिम अभिलाशा भारती अजनता से मुझे इतना प्रेम और स्नेह मिला है कि मैं चाहे जो भी करूँ उसके अलपांश का भी बदला नहीं चुका सकता और सच तो यहा है कि प्रेम जैसी अमूल ये चीज का बदला चुकाया भी नहीं जा सकता लोगों ने बहुतों को सराहा है और अनेकों के प्रती श्रद्धा व्यक्त की है परंतो भारती अजनता के सभी वर्गों के लोगों से मुझे इतना अधिक प्यार मिला है कि मैं उससे अभिभूत हूँ मैं केवल यह कर सकता हूँ कि जितने दिन मैं और जीवित रहूँ अपने देशवासियों के प्यार के योग्य बना रहूँ अपने अंगिनत साथियों और सहकर्मियों के अनुगरह का मैं और भी अधिकरिनी हूँ हम लोगों ने बड़े-बड़े कामों को हाथ में लिया और कंधे से कंधा मिलाकर उन्हें पूरा करते रहे तथा उन सफलताओं और विपत्तियों में साजीदार भी रहे जो इस प्रकार के कामों के साथ अनिवार्य रूप से लगी रहती है मेरी इच्छा है कि मरने के बाद मेरा दाह संसकार किया जाए यदि मैं विदेश में मरूं तो दाह कर्म वहीं कर दिया जाए और मेरा भस्म प्रयाग भेज दिया जाए उसकी एक मुठी गंगा में प्रवाहित कर दी जाए भस्म के अधिकांश भाग का क्या किया जाए? यह मैं आगे बताता हूँ. भस्म का कुछ भी भाग न तो बचाया जाए न सुरक्षित रखा जाए. प्रयाक की गंगा में भस्म का कुछ भाग विसर्जित करने की मेरी इच्छा का मेरी दृष्टी में कोई धार्मिक महत्व न मैंने विभिन रित्वों में गंगा की विविध भाव भंगिमाओं को निहारा है. उस इतिहास तथा उन पौरानक गाथाओं, परंपराओं, गीतों और लोग कथाओं की याद मुझे प्राया हुआई है जो अनादी काल से उससे संबध है और उसकी जलधारा का अंग बन गंगा तो विशेशकर भारत की नदी है, लोगों की उस पार अपार श्रथा है, उसके साथ भारत की जातिय स्मृतिया, उसकी आस्थाएं और आकांग्शाएं तथा उसकी जय पराजय और उसके विजयगीत जुड़े हुए है यह गंगा युगों पुरानी भारतिय संस्कृती और सभ्यता का प्रतीक रही है, जो अनादिकाल से बहती हुई, बदलती चली जा रही है, फिर भी बनी हुई है, वही गंगा की गंगा वह मुझे हिमाले की उन तुशार मंदित चोटियों और गहरी उपत्यकाओं की याद दिला रही है, जो मुझे सदा प्रिय रही है, वह मुझे नीचे के उर्वर और विस्कृत मैदानों की भी याद दिलाती रही है, जहां मेरा जीवन ढला है और जो मेरे जीवन के कार्यक प्रभात की किरणों में मुस्कुराती और नाचती हुई साय की घिर्तियाती परचाईयों के साथ श्यामल, उदास और रहस्यमय बनी हुई शीत रितु में संकरी, मंद एवं ललित धारावाली, वर्षा रितु में समुत्र कासा विस्तार तथा कुछ-कुछ उसी कीसी प्रचना करती हुई गंगा, मेरे लिए भारत के उस अतीत और स्मृति के समान रही है, जो वर्तमान तक चला आया है और भविश्य के महसागर की ओर बढ़ता जा रहा है। चद्यपी मैं यह सब चाहता हूँ, तथा पी मैं यह नहीं चाहता कि मैं भारत के अतीत के साथ अपना नाता तोड़ लूँ। मुझे इस उत्तराधिकार पर गर्व है जो हमें प्राप्त हुआ है। मैं इस बात को भी भली भाती समझता हूँ कि मैं भी औरों की तरह उस अटूट श्रिंखला की एक अटूट कड़ी हूँ, जो स्मृति के सहारे भारत के अतीत में इतिहास के उशाकाल तक चली जाती है। उस श्रिंखला को मैं कभी तोड़ना नहीं चाहूँगा क्योंकि मैं उसे बहुत बड़ी निधी मानता हूँ और उससे प्रेणा ग्रहन करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरे भस्म का शेश भाग विमान द्वारा उपर से उन खेतों में विखेर दिया जाए जहां भारत के किसान कड़ी मेहनत करते हैं। ताकि वह भस्म भारत की धूल और मिट्टी में मिलकर भारत का ही अभिन अंग बने।